हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल शिवान का ब्लॉग्स कैसे हैं आप सभी लोग, उमीद करती हूँ आप सभी लोग इस समय अच्छे होंगे, सेफ होंगे तो आज का वीडियो कोई ब्लॉग नहीं है, सिर्फ ये एक information है, जो मैं देने वाली हूँ कि हमारे यहां किसने किसने वैक्सीन लगवा लिया है तो बस ये एक छोटा सा information ही है, क्योंकि बहुत सारे लोग घबरा रहे हैं वैक्सीन लगाने में और क्या कोई परिशानी आई या कोई परिशानी नहीं आई तो बस ये चोटा सा वीडियो उसी के लिए है तो मेरे यहां मेरे हस्बेंट में लगवाई है क्योंकि वो लोग frontline workers हैं, गवर्मेंट जॉब में भी जितने भी लोग frontline workers थे जिनको पब्लिक के बीच में रहना था तो उनको सबसे पहले लगा हुआ था vaccine तो उसमें मेरे हस्बेंट मेरे भाई और मेरी दीडी भी आती हैं तो उन लोगों को सबसे पहले vaccine लगा था और वो थोड़ा घवरा रही थी तो उनका पिक यह नहीं लेपाए थे क्योंकि मंपी को आप लगे हुए थे इस वज़ये से उनका पीक्स नहीं लेपाए थे लेकिन मम्मी को एक डैज लग चुका है दूसरा डैज अभी उनका लगवाना बाकी है और हो सकता है कि दूसरा डोज लगे और जब मुझे वैक्सीन लगे जैसा कि मैं आप लोग को बताना चाहती थी कि मुझे वैक्सीन अभी तक नहीं लगा है क्योंकि हमारे शहर में 18 प्लस वालों को अभी तक वैक्सीन नहीं लगा हुआ है नहीं लग रहा है तो इसलिए मुझे भी नहीं सुरू हो जाएगा मुझे भी लगेगा तो मम्मी को ममी के सेकेंड डोज का और मेरी वैक्सीनिशन का जब वैक्सीन होगा तो उसके बाद मैं आपको जरूर इनफॉर्म करूंगी तो इस तरह से तो इन तो तीन चार लोगों को मैंने बताया आपको इसके अलावा मेरे मैके मेरी मम्मी पापा को भी वैक्सीन लग चुका है तो इस तरह से इतने सा नहीं को मेरे यह वैक्सिन लगा हुआ है और यह मैं बताने वाली हूं कि उस बेक्सीन को लगवाने के बाद क्या एफट आया तो जैसे मेरे हज़्बेंट लगवा के आया थे तो वह तो बिल्कुल लोग थे और उनको कोई दिक्कत नहीं हुई थी और अभी तक उनका दोनों डोस कंप्रीट हो चुका मेरे ख्याल से एक या डेड़ महीने हो भी चुके हैं तो वह बिल्कुल फिट है कोई उनको दिक्कत नहीं है वैक्सिन लगवाने के बाद कैसे मेरे भाई के साथ भी कंणिशन थी उनको भी कोई दिक्कत नहीं हुई और दीडी भी बोल रही थी मंघापधा और लेकिन वैक्सिन लगवाने तो बस यही प्रॉब्लम हुई थी बाकि किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई थी हल्का फुलका फीवर का असर किसी को बताया जा रहा है तो उसके लिए भी मेडिशीन वहां पर दी जाती है तो इसलिए जो है वैक्सिन आप लोग लगवा सकते हैं और मैं तो वैक्सिन तो देखिए यहां पर मेरे हस्बेन हैं वैक्सिनेशन कराते हुए तो मेरे यहां सब को वैक्सिन लग चुका है जिनको लगने के लिए मतलब एवलेबल था वैक्सिन उन सब लोगों को तो इस तरह से सब लोग वैक्सिनेशन करा रहे हैं तो आप लोग भी वैक्सिनेशन क कर रही हैं तो हमें कोपरेट करना चाहिए तो इसलिए आप लोग जरूर वैक्सिनेशन करवाइए और इसमें कोई डरने की बात नहीं है मुझे लगता है कि आप सबको अच्छा लगा होगा यह वीडियो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर नए है चैनल प